हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome back. आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसा कि आपको पता है, हमारा DIGESTIVE SYSTEM हम पढ़ रहे थे। DIGESTIVE SYSTEM में लास्ट हमने जो है वो डाइजेशन इन स्टमक चेक किया था। ओके, अब स्टमक के बाद जो है वो नेक्स्ट पार्ट जो हमारी एलिमेंट्री कैनाल में आता है डाइजेशन के लिए, that is small intestine. और आज जो है वो हम SMALL INTESTINE और उसमें होने वाली जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं डाइजेशन से रिलेटेड, उसको हम डिस्कस करेंगे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। हमारा टॉपिक है DIGESTION IN SMALL INTESTINE। हम जो SMALL INTESTINE में डाइजेशन होता है इसको पार्ट वाइज चेक करेंगे ताकि आपको समझने में इजी हो जाए कि किस पार्ट में SMALL INTESTINE के, के क्या एक्टिविटी होती है, कौन सा एंजाइम निकलता है, कौन सा हार्मोन निकलता है, उनके नाम क्या होते हैं और ये प्रोसेस एक्चुअली होती कैसे है। हम मिक्सअप करेंगे तो हमें कन्फ्यूज़न हो जाएगा कि पहले कौन सा एंजाइम या बाद में कौन सा एंजाइम। सो हम कोशिश ये करेंगे कि वन बाई वन उस चीज़ को जो है वो चेक करें। Okay, so digestion in small intestine में सबसे पहली चीज़ तो हमें अपने SMALL INTESTINE का जो है वो स्ट्रक्चर समझना होगा। SMALL INTESTINE का जो है वो स्ट्रक्चर समझना होगा। शॉर्ट फॉर्म में S I means small intestine. अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो हमारी SMALL INTESTINE जो होती है, जिसको हम छोटी आंत बोलते हैं, वो अनकरीब छः मीटर लॉन्ग होती है स्टमक के अंदर। कितनी? छः मीटर लॉन्ग होती है। दूसरी चीज़ ये है कि इसके स्ट्रक्चर में बेसिकली तीन पार्ट होते हैं। मोस्टली मेरे ख्याल से जो भी इस चीज़ को पढ़ता है HUMAN PHYSIOLOGY में तो उसको ये चीज़ पता है कि SMALL INTESTINE में बेसिकली थ्री पार्ट्स होते हैं। पहला पार्ट जो कि स्टमक के बाद होता है, दैट इज़ डिओडिनम, उसके बाद जेजुनम और इलियम। कितने? तीन पार्ट। कौन-कौन से? डिओडिनम, जेजुनम और इलियम। आपको पता है कि जो डिओडिनम होता है ये कहाँ से निकलता है? ये स्टमक के बाद का पार्ट होता है, ये स्टमक के बाद का पार्ट होता है। ओके, जेजुनम जो होता है वो मिडिल पार्ट होता है SMALL INTESTINE का, और इलियम जो है वो लास्ट पार्ट होता है SMALL INTESTINE का, जो कि फर्दर, आ, हमारी जो लार्ज इंटेस्टाइन है या बड़ी आंत है उसके साथ कनेक्ट हो जाता है। ओके, सो डिओडिनम जो है वो स्टमक से निकलता है, स्टार्टिंग पार्ट होता है, जेजुनम जो है वो मिडिल पार्ट होता है सेंटर का, और इलियम जो होता है वो लास्ट पार्ट होता है SMALL INTESTINE का। ये तो मैंने बता दिया कि उसकी लेंथ कितनी होती है और उसके जो तीन पार्ट होते हैं वो क्या होते हैं। अब हमें क्या करना है, हमें वन बाय वन इनको चेक करना है। और जैसे फॉर एग्जांपल हमें डिओडिनम हम पढ़ रहे हैं तो डिओडिनम में कौन से एंजाइम निकलेंगे या कौन सी एक्टिविटी होगी, कहाँ से क्या आता है, तो ये चीज़ें हम इस तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है, ताकि जो है वो आपको कन्फ्यूज़न ना हो। फॉर एग्जाम्पल जब हम अपना डिओडिनम ख़त्म कर लेंगे तो आपको एग्जैक्टली पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि डिओडिनम में कौन कौन सी एक्टिविटी डाइजेशन से रिलेटेड होती है। So let's start our first part, that is duodenum. Duodenum क्या होता है, जैसा कि मैंने अभी बताया कि ये बेसिकली सी शेप्ड सी शेप्ड होता है, स्टार्ट्स फ्रॉम पाइलोरिक स्टमक। जिसने भी लास्ट वीडियो चेक किया है उसको पता है कि जब मैंने स्टमक का स्ट्रक्चर बताया था तो वो बेसिकली तीन पार्ट में हमने पढ़ा था, जिसमें कि कार्डियक, फंडस और लास्ट वन होता है पाइलोरिक। ओके, सो आप अगर जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो वो पहले का वीडियो चेक कर लें ताकि कंफ्यूजन ना हो। ओके, पाइलोरिक स्टमक से, पाइलोरिक स्टमक का मतलब स्टमक का जो लास्ट पार्ट होता है वहाँ से ये डिओडिनम हमारा शुरू होता है और सी शेप्ड का होता है। आपको पता है, मैंने बताया था स्टमक में कि स्टमक में दो वॉल्व पाए जाते हैं। पहला फर्स्ट जो इसोफेगस और स्टमक के बीच होता है और दूसरा लास्ट में होता है जो कि पाइलोरिक पार्ट से और SMALL INTESTINE के बीच में होता है, जिसको कि हम पाइलोरिक स्फिंक्टर वॉल बोलते हैं। ओके, मैंने यहाँ वहाँ पर ये चीज़ भी बताई थी आपको कि जो खाना हमारे स्टमक में लास्टली बचता है स्टमक में प्रोटीन के डाइजेशन के बाद, उसको हमने क्या बोला था? उसको हमने बोला था काइम। सो अब SMALL INTESTINE में जो फूड आएगा डिओडिनम में वो क्या होगा? काइम होगा। ये हमने लास्ट पार्ट में ऑलरेडी चेक कर लिया था। सो ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि डिओडिनम जो है वो सी शेप्ड होता है और जो हमारा स्टमक का लास्ट पार्ट होता है पाइलोरिक, वहाँ से शुरू होता है और स्टमक में जो फूड होता है काइम, वही काइम जो है वो काइम जो है वो नाम है, मतलब ऐसा कोई नया वर्ड नहीं है ये। स्टमक में पूरा जो डाइजेशन हो जाता है एच सी एल और गैस्ट्रिक जूसेस के बाद, तो वो जो बचता है वहाँ पर उसी को हम बोलते हैं काइम, और वो काइम एंटर होता है SMALL INTESTINE के डिओडिनम पार्ट में। ओके, किस वॉल के थ्रू ये सब कंट्रोल्ड होता है? वो होता है पाइलोरिक स्फिंक्टर। ओके, वहाँ से ये चीज़ जो है कंट्रोल्ड होती है ताकि इसका बैकवर्ड मूवमेंट ना हो पाए। लास्ट पार्ट में हमने इसमें डिटेल में बात की थी। Okay, so in the middle of duodenum, next part क्या आता है? Duodenum, two different ducts open through a common part called ampulla of Vater. Okay, इस चीज़ को समझते हैं। आपको पता है कि SMALL INTESTINE जो होता है उसके डिओडिनम पार्ट में LIVER और PANCREAS दो डिफरेंट हमारे पास ग्लैंड्स होती हैं, LIVER और PANCREAS, जिनका की जो है वो जो अपने एंजाइम्स सेक्रीट करते हैं DIGESTIVE SYSTEM, वो SMALL INTESTINE में आते हैं। इस चीज़ को यहाँ पर समझ लेते हैं। उसके बाद आप स्क्रीन पे भी देख सकते हो, फिर भी मैं एक बार बना करके आपको बता देता हूँ ताकि आपको जो है वो समझने में ईजी हो जाए। देखें, ये हमारा क्या था, फॉर एग्जाम्पल स्टमक था, यहाँ पर हमारा पाइलोरिक स्फिंक्टर वॉल लगा हुआ है जो कि एक चेक वॉल है और जो कि खाने को इस डायरेक्शन में, SMALL INTESTINE की डायरेक्शन में जाने देता है, ना कि बैकवर्ड डायरेक्शन में। ओके, यहाँ से हमारा शुरू होता है क्या, SMALL INTESTINE, इस तरीके से। ठीक इसी जगह पे ऊपर की तरफ जो है वो एक ट्रायंगल शेप में हमारे पास क्या होता है, LIVER होता है, और यहीं पे हमारा क्या होता है, गॉल ब्लैडर होता है। और इसी के अं-, अंदर की तरफ जो है एक लीफी स्ट्रक्चर होता है जिसको कि हमने क्या बोला, PANCREAS बोला, राइट। तो आप इसको ऐसे समझ लें, ये हमारा क्या हो गया, LIVER हो गया, और ये हमारा PANCREAS हो गया, ओके। ये हमारा गॉल ब्लैडर है। इन दोनों पार्ट से, दोनों ग्लैंड से, चाहे वो LIVER हो, आपको पता है गॉल ब्लैडर का अपना कोई काम नहीं होता है। LIVER से जो भी हमारे पास जो इसका बाइल जूस जिसको बोलते हैं, जो भी एंजाइम्स जो हैं वो सेक्रीट होते हैं, वो सब यहाँ पर स्टोर होता है, राइट। सो और ये PANCREAS है। ये दोनों ग्लैंड जो हैं अपना अपना जो इनका सेक्रीशन होता है वो एक डक्ट के थ्रू, जिनको कि हम जैसे LIVER का है तो उसको बाइल डक्ट बोलेंगे, ओके। ये दोनों अपने अपने सेक्रीशन को इस पॉइंट में SMALL INTESTINE के एक कॉमन ओपनिंग होती है जहां पर ये अपना पूरा सेक्रीशन SMALL INTESTINE के इस पार्ट में जो है वो डिपॉजिट करते हैं, या कह लीजिए कि सेक्रीट करते हैं, ताकि जो डाइजेशन की प्रोसेस है, चूँकि एंजाइम सिक्रीट कर रहे हैं तो एंजाइम का काम क्या है हमारे पास, प्रोसेस को फैसिलेट करना, राइट, उसके डाइजेशन को कंप्लीट करना। सो ये जो पार्ट है कॉमन पाथ यहाँ पर बना, जहाँ पर LIVER और PANCREAS दोनों ने अपना सेक्रीशन ला करके जो है वो निकाला यहाँ पर। इस कॉमन पार्ट को हम क्या बोलते हैं, एम्पुला ऑफ वेटर। ये जो चीज़ है ampulla of, sorry ampulla of Vater, ये जो है हमारा ये पार्ट जहाँ पे इन दोनों ने अपना सेक्रीशन ला करके छोड़ा है, उसी को हमने क्या बोला, एम्पुला ऑफ वेटर। क्लियर है इतना? ओके। तो हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा ये कि in the middle of the duodenum two different ducts open. आप देखें दो डिफरेंट डक्ट्स हैं, एक आ रही है LIVER से और दूसरी आ रही है PANCREAS से। थ्रू अ कॉमन पार्ट दोनों आकर के एक जगह डिओडिनम में एक कॉमन ओपनिंग होती है जहां पर आकर के ये दोनों कनेक्ट होती हैं और अपना सेक्रीशन यहाँ पे सेक्रीट करती हैं। इस कॉमन पार्ट को हम क्या बोलते हैं, एम्पुला ऑफ वाटर। आप अपनी स्क्रीन पे भी स्ट्रक्चर में इस चीज़ को ईजिली देख सकते हैं और समझ सकते हैं, फिर भी आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर ये चीज़ बता दी। ओके, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि इनमें से एक डक्ट होती है वो कहाँ से आती है, LIVER और दूसरी जो होती है वो PANCREAS से आती है। इतना आपको ये चीज़ समझ में आ गई कि यहाँ पर डिओडिनम में एक कॉमन ओपनिंग होती है, एक डक्ट जो है वो टू डक्ट्स ओपन होती हैं, एक डक्ट जो है वो LIVER से आती है, दूसरी डक्ट, डक्ट मतलब नली जिससे कि वो एंजाइम लोकलाइज्ड एक जगह पर आकर के जो है वो सेक्रीट होता है, राइट। सो LIVER से जो आ, आ, एक डक्ट LIVER से आई, दूसरी डक्ट PANCREAS से आई, और जिस कॉमन पैसेज में वो ओपन हुई उसको हमने एम्पुला ऑफ वेटर बोल दिया। अब हमें यहाँ पर क्या पढ़ना है? अब हमें पढ़ना है LIVER के बारे में और PANCREAS के बारे में कि कौन से एंजाइम सिक्रीट करते हैं और इनका स्ट्रक्चर क्या होता है। फिर फर्दर हम स्टार्ट करेंगे अपने डिओडिनम से। समझ में आई बात कि पहले हमें इन दोनों कॉन्सेप्ट को पढ़ना है कि LIVER और PANCREAS कि इनका स्ट्रक्चर कैसे होता है, इनमें कौन-कौन से एंजाइम सिक्रीट होते हैं और वो आएंगे कहाँ पर, इस पार्ट में, डिओडिनम में। और उसके बाद, इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आएगा हमारा वो हम पढ़ेंगे डिओडिनम में कि जब ये सिक्रीट होता है तो डिओडिनम में फिर क्या एक्टिविटी होती है और किस तरीके से डाइजेशन का प्रोसेस होता है। Okay, so let's start our liver and pancreas. So here comes our liver. जैसा कि मैंने अभी बताया कि डिओडिनम में SMALL INTESTINE के uh, दो ग्लैंड से सेक्रीशन जो है वो सेक्रीट होता है। पहला होता है LIVER और दूसरा होता है PANCREAS. तो हमें सबसे पहले LIVER और PANCREAS के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन मालूम होनी चाहिए। उसके बाद फिर हम DIGESTION IN SMALL INTESTINE जो है वो चेक करेंगे कि किस किस स्टेप्स के थ्रू जो है वो DIGESTION IN SMALL INTESTINE होता है। सो अगर हम बात करें LIVER की, तो LIVER uh, जो होता है वो दो पार्ट्स का बना होता है, इसीलिए इसको बाइलोब्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं। आप डायग्राम में आपको, आपने जब भी कभी बनाया होगा तो LIVER हमेशा जो है वो इस तरीके से बनता है, राइट। ट्रायंगल शेप, शेप होता है और ये जो स्ट्रक्चर होता है like one part and another part. So liver का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें बेसिकली दो पार्ट होते हैं, इसीलिए इसको बाइलोब्ड स्ट्रक्चर बोला जाता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है कि LIVER की जो सेल्स होती हैं, LIVER जिन सेल्स से मिलकर बना होता है इनको हम बोलते हैं हेपेटिक सेल्स। पहला हमने क्या पॉइंट पढ़ा, बाइलोब्ड स्ट्रक्चर होता है। दूसरा हमारे पास है कि LIVER जिन सेल्स से मिलकर के बना होता है उनको हम हेपेटिक सेल्स बोलते हैं। आपको पता होगा कि इसीलिए LIVER को हेपेटिक भी बोला जाता है। नेक्स्ट चीज़ होती है कि हेपेटिक सेल्स का तो बना होता है, लेकिन हेपेटिक सेल्स जो हैं वो दो तरीके की होती हैं LIVER में। ओके, पहली उनका नाम है बाइलिरुबिन, बिलुरुबिन और दूसरा है बिलीवर्डिन। बिलुरुबिन और बिलीवर्डिन। हेपेटिक सेल्स हमने क्या पढ़ा, ऐसे ही समझिएगा दिमाग में, इसी तरीके से अपने कॉन्सेप्ट को रखिए कि LIVER बाइलोब्ड स्ट्रक्चर होता है, जिन सेल्स का मिलकर के बना होता है उनको हम हेपेटिक सेल्स बोलते हैं। हेपेटिक सेल्स दो तरीके की होती हैं, बिलुरुबिन और बिलीवर्डिन। बिलुरु-, बिलुरुबिन और बिलीवर्डिन ये दोनों मिल करके जिन एंजाइम्स को जो है वो कलेक्टिवली सेक्रीट करती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? बाइल जूस। क्या बोला जाता है? बाइल जूस। बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन आपस में मिल करके जो सेक्रीशन हमें देती हैं, जो एंजाइम्स हमें देती हैं, वो कलेक्टिवली फॉर्म में क्या कहलाता है? Bile juice. Okay, bile juice जो होता है वो सेक्रीट कहाँ से हुआ, बना कहाँ पे? हिपैटिक सेल्स में, <coughs> मतलब सॉरी LIVER में। कलेक्ट कहाँ पर होता है? ये होता है गॉल ब्लैडर में, ताकि जब भी रिक्वायरमेंट हो, मतलब ऐसा नहीं है कि LIVER जो है ताकि परमानेंट उसको इंस्टेंटली जो है वो काम करना पड़े। होता क्या है, रिजर्व रखता है ताकि जब भी डाइजेशन की प्रोसेस आए तो वो गॉल ब्लैडर से सेक्रीट हो जाए आ, जो ही बाइल जूस है, और अपना आगे डाइजेशन कर दे। ऐसा नहीं है कि हमने खाना खाया तभी जो है वो बाइल जूस सेक्रीट होता है, मतलब वो स्टोर्ड होता है। Bile juice collected into gallbladder which digest fat and opens in duodenum for the digestion of fat. क्या हुआ कि बाइल जूस जो है वो बना LIVER में, हिपैटिक सेल में। कौन सी सेल्स हैं? दो सेल्स हैं, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। इन दोनों से बना, कलेक्ट कहाँ हुआ? गॉल ब्लैडर में। और गॉल ब्लैडर में जब कलेक्ट हो जाएगा तो वो जो है जब डाइजेशन की प्रोसेस आएगी, डाइजेशन में हमें ज़रूरत पड़ेगी तो गॉल ब्लैडर से सिक्रीट होता है। कहाँ पर पहुँचता है? डिओडिनम में। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि डिओडिनम में जिस डक्ट के थ्रू वो जो है कॉमन पैसेज जो बनता है PANCREAS और बाइल के लिए, उसको हमने क्या बोला था? एम्पुला ऑफ वेटर। तो वहाँ पर जा कर के जो है ये बाइल जूस जो है वो LIVER से सेक्रीट होता है। और किस चीज़ के डाइजेशन में हेल्प करता है? ये डाइजेशन में हेल्प करता है फैट के। बाइल जूस का काम क्या है? For the digestion of fat. इसीलिए आपको देखा आपने, आप सबके घरों में ये बहुत कॉमन सी बीमारी हो गई है, गॉल ब्लैडर में जो है वो स्टोन हो जाता है, राइट, जिसको पित्ते की पथरी बोलते हैं। तो ऑपरेशन करके हम क्या करते हैं, गॉल ब्लैडर को निकाल देते हैं। एज सच इसका इतना कोई काम नहीं, क्योंकि इसका काम क्या है, सिर्फ और सिर्फ बाइल जूस को इकट्ठा करके रखना, स्टोर करके रखना। तो ये निकल भी जाएगा तो एज सच इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि बाइल जूस एक्चुअली सिक्रीट कहाँ से हो रहा था, LIVER से हो रहा था, बन कहाँ रहा था, LIVER में बन रहा था, इसीलिए वो आ, उस उसकी प्रोसेस में इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। बट डॉक्टर जैसे थोड़ा सा कहते हैं कि अवॉइड करिए फैटी चीज़ों को खाने में, ताकि आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम ना हो और LIVER पे ज़्यादा लोड ना पड़े, उसको ज़्यादा काम नहीं करना पड़े। सो बहुत सीधा सा कॉन्सेप्ट है। LIVER बाइलोब्ड स्ट्रक्चर होता है, जिस सेल से बना होता है उनको हिपैटिक सेल्स बोलते हैं। हिपैटिक सेल्स दो तरीके की होती हैं, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। ये दोनों मिलकर के सेक्रीट करती हैं बाइल जूस को। बाइल जूस सेक्रीट हुआ, इकट्ठा कहाँ हो गया, गॉल ब्लैडर में।
जब डाइजेशन में जो है वो बाइल जूस की ज़रूरत पड़ी तो गॉल ब्लैडर ने उसको क्या किया, सेक्रीट किया कहाँ पर, डिओडिनम में, जो कि अभी हमने पहले पढ़ा। डिओडिनम में जो जिस ओपनिंग में ये सेक्रीट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एम्पुला ऑफ वेटर। और इसका काम क्या होता है, फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है। ये तो LIVER की बात हो गई। अब हम बात करते हैं PANCREAS की। PANCREAS आप डायग्राम में भी देख सकते हैं, ये एक लीफी स्ट्रक्चर होता है। इसका जो इसकी जो शेप होती है, शक्ल होती है, वो एक पत्ते की तरह होती है। और इसमें से जो एंजाइम्स सेक्रीट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो इन्हीं, इसीलिए इनको PANCREAS से जो एंजाइम्स सेक्रीट होते हैं उनको हम बोलते हैं COMPLETE डाइजेस्टिव एंजाइम। क्या बोला जाता है, COMPLETE डाइजेस्टिव एंजाइम। क्योंकि PANCREAS से ही वो सारे एंजाइम्स सेक्रीट होते हैं जो कि हमारे major food material like fat, carbohydrate और प्रोटीन, इन तीनों को डाइजेस्ट करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, राइट। सो इसीलिए PANCREAS से जो सेक्रीशन होता है एंजाइम का, पैनक्रियाटिक एंजाइम्स जो सेक्रीट होते हैं उनको हम COMPLETE डाइजेस्टिव एंजाइम बोलते हैं। कौन-कौन से एंजाइम्स इससे सेक्रीट होते हैं? लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन। कौन-कौन से? लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन। इसको आप एल ए टी से भी याद कर सकते हैं, L for lipase, A for amylase और टी फॉर ट्रिप्सिन। लाइपेज का काम क्या होता है, जैसे कि इससे पहले भी हमने जो है वो लाइपेज कहाँ पे देखा था, हमने स्टमक में देखा था गैस्ट्रिक लाइपेज के नाम से, राइट। क्योंकि वो स्टमक में सेक्रीट हो रहा था, स्टमक का जो है वो साइंटिफिक नेम या बायोलॉजिकल नेम जो होता है वो गैस्ट्रो होता है, इसलिए हमने उसको वहाँ पर गैस्ट्रिक लाइपेज बोला। लाइपेज का काम क्या होता है, फैट को डाइजेस्ट करना। दूसरा आता है एमाइलेज। एमाइलेज हमने कहाँ पे देखा था, एमाइलेज हमने जो है वो आ, क्या, क्या बोलते हैं, सलाइवरी ग्लैंड में जब हमने सलाइवा पढ़ा था तो सलाइवा में हमने एमाइलेज के बारे में इंफॉर्मेशन ली थी। एमाइलेज जो होता है वो स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट के डाइजेशन में हेल्प करता है। लास्ट इसमें आता है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन जो होता है, अभी तक आपके पास ये थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको आप समझ लीजिए कि आपने पढ़ा, क्या पढ़ा था इससे पहले कि जो प्रोटीन होता है, प्रोटीन जब स्टमक में होता है तो वो डाइजेस्ट होकर के क्या बनाता है, पेप्टोन, राइट। प्रोटीन का डाइजेशन जो है वो कम्प्लीटली अमीनो एसिड में डायरेक्ट ऐसे नहीं होता है कि प्रोटीन पहुंचा और उसको तोड़ करके तुरंत उन्होंने अमीनो एसिड बना दिया, स्टमक में हो या किसी कहीं पे भी। पहली स्टेप में प्रोटीन का डाइजेशन होता है स्टमक में, राइट, इस तरीके से। स्टमक में क्या होता है, स्टमक में प्रोटीन जो है वो किस में टूटता है, पेप्टोन में। और ये पेप्टोन जब SMALL INTESTINE में आता है स्टमक के बाद, तो वहाँ पर ये जो ट्रिप्सिन एंजाइम है इस पेप्टेन, इस पेप्टोन को बदल देता है किसमें, पेप्टाइड में। ये चीज़ याद रखिएगा कि पेप्टोन जो प्रोटीन डाइजेशन के बाद बना था कहाँ पर, स्टमक में, उसको ट्रिप्सिन जो है क्या कर देता है, पेप्टाइड में कन्वर्ट कर देता है डाइजेशन के फॉर्म में, और ये पेप्टाइड लास्टली जो है वो नीचे जा कर के इलियम में जो है वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट होता है, राइट। सो ये चीज़ हमने समझी LIVER और PANCREAS के उनका स्ट्रक्चर क्या होता है, उनसे निकलने वाले एंजाइम के बारे में, और वो किस किस तरीके से जो है वो डाइजेशन में हेल्प करते हैं। ओके, सो ये तो हो गई साइडरी इंफॉर्मेशन जो कि हमने ली। अब हमें क्या पढ़ना है, back to our concept digestion in small intestine. अब हमें पढ़ना है कि जैसे ही ये सब सिक्रीट हुआ तो डिओडिनम में जो एम्पुला ऑफ वेटर हमने पढ़ा, दोनों कॉमन डक्ट PANCREAS और LIVER से आने वाले जो बाइल जूस और COMPLETE DIGESTIVE ENZYMES जिनको एल ए टी के फॉर्म में हमने चेक किया, ये जब डिओडिनम में आते हैं तो फिर क्या होता है, राइट। सो इस चीज़ को अब हमें पढ़ना है कि वहाँ पर कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ जो हैं वो शुरू होती हैं, ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना रहे, राइट। वन बाय वन एक एक पॉइंट को हम इसी तरीके से समझेंगे। ओके, सो अब हम चेक करते हैं कि SMALL INTESTINE में डिओडिनम में जो है वो क्या-क्या एक्टिविटीज़ किस तरीके से होती हैं। सो, अभी तक हमने LIVER और PANCREAS के स्ट्रक्चर और उनसे सेक्रीट होने वाले एंजाइम्स के बारे में हमने डिस्कस किया। अब हम चेक करेंगे कि कैसे जब ये काइम जो है वो डिओडिनम में आता है, SMALL INTESTINE में आता है, तो डाइजेशन की जो प्रोसेस होती है, चाहे वो LIVER के एंजाइम्स के थ्रू हो या PANCREAS के एंजाइम्स के थ्रू हो, वो कैसे स्टार्ट होता है और कैसे वो अपने एंड तक पहुंचता है। तो जैसे ही काइम, स्टमक में जो हमारा फूड मटेरियल था काइम, जैसे ही वो डिओडिनम में आता है तो डिओडिनम में दो प्रोसेस सबसे पहले होती हैं। कौन सी दो प्रोसेस सबसे पहले होती हैं? ये होती है ए और दूसरा होता है बी, जिसको कि अब हम पढ़ने जा रहे हैं। जैसे ही काइम जो है वो डिओडिनम में आया, SMALL INTESTINE के फर्स्ट पार्ट में डिओडिनम में, तो SMALL INTESTINE जो है आपको पता है वो ग्लैंड भी होती है, तो वो क्या करती है, उस SMALL INTESTINE में क्या होता है, पहली चीज़ तो इसी चीज़ को समझ लीजिए, SMALL INTESTINE में डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन दोनों होता है। SMALL INTESTINE में जो है वो हार्मोन्स भी सेक्रीट होते हैं, चूँकि ये ग्लैंड भी है, ये आपको पता है। तो जैसे ही काइम जो फूड मटेरियल स्टमक से जो है वो डिओडिनम में आता है, तो SMALL INTESTINE दो तरीके के हार्मोन, याद रखिएगा, एंजाइम की बात नहीं कर रहे हैं हम, हम बात कर रहे हैं हार्मोन की। हार्मोन का काम क्या होता है, just to activate any process, okay. तो ये दो तरीके के हार्मोन को सेक्रीट करता है कौन? SMALL INTESTINE. जब काइम हमारा SMALL INTESTINE में आता है तो ये बेसिकली दो तरीके के टू हार्मोन्स को जो है वो यहाँ पे सेक्रीट करता है। कौन-कौन से हार्मोन्स हैं? कोलेसिस्टोकाइनिन और सेक्रेटिन। याद रखिएगा, जैसे ही फूड मटेरियल हमारा डिओडिनम में आया, SMALL INTESTINE में आता है, तो सबसे पहला काम जो है वो SMALL INTESTINE दो हार्मोन सेक्रीट करता है। पहला होता है कोलेसिस्टोकाइनिन और दूसरा होता है सेक्रेटिन। कोलेसिस्टोकाइनिन का काम क्या होता है कि वो तुरंत जो है वो आ, बाइल जूस के सेक्रीशन को इनिशिएट करता है, एक्टिवेट करता है। देखिए मतलब कि आपको जो है वो नेचर ने कैसा जो है वो फैसिलिटीज़ दे रखी हैं कि जैसे ही फूड मटेरियल आपके SMALL INTESTINE में आया, SMALL INTESTINE ने हार्मोन सेक्रेट किया, फॉर एग्जांपल कोलोसिस, कोलेसिस्टोकाइनिन या कि सेक्रेटिन। उनका काम क्या होता है, वो दोनों सेपरेट LIVER और PANCREAS को इनिशिएट करते हैं, सेक्रीट करते हैं, उनको जो है वो एक्टिवेट करते हैं कि भाई तुम्हारी ज़रूरत है, तुम अपना जो है वो सेक्रीशन स्टार्ट करो। तो वही चीज़ है, सबसे पहले कोलेसिस्टोकाइनिन फिर सेक्रेटिन। कोलेसिस्टोकाइनिन का काम क्या होता है कि ये बेसिकली बाइल जूस के सेक्रीशन को एक्टिवेट करता है या इनिशिएट करता है, जबकि सेक्रेटिन जो होता है वो पैनक्रियाटिक, जो हमने बताया था टोटल डाइजेस्टिव एंजाइम जो होते हैं, टोटल डाइजेस्टिव एंजाइम, मैंने बताया ना कि PANCREAS जो होता है वो लैट के फॉर्म में लाइक लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन जो है वो PANCREAS से सिक्रीट होता है, जिनको कि हम टोटल डाइजेस्टिव एंजाइम बोलते हैं। तो जैसे ही फूड मटेरियल डिओडिनम में आया, डिओडिनम में दो हार्मोन सेक्रीट हुए, पहला कोलेसिस्टोकाइनिन और दूसरा जो है वो सेक्रेटिन। कोलेसिस्टोकाइनिन LIVER को एक्टिवेट करता है कि भाई तुम बाइल जूस सेक्रेट करो, जबकि सेक्रेटिन जो होता है वो PANCREAS को एक्टिवेट करता है ताकि जो लैट जो है, जो टोटल डाइजेस्टिव एंजाइम है, उसका सेक्रीशन हो। ये तो पहली चीज़ हो गई। पहली चीज़ यही होती है जब फूड मटेरियल आपके SMALL INTESTINE में आता है। अब दूसरा पॉइंट थोड़ा सा ट्रिकी है। अब देखें कि स्टमक में एच सी एल था तो वहाँ पे पीएच कितना था, 1.5 या 2 के बराबर था, और स्टमक को डाइजेशन के लिए वही पीएच चाहिए, इसलिए आपको नेचर ने वहाँ पर एच सी एल की फैसिलिटीज़ जो है वो दी हुई है। लेकिन जैसे ही यही फूड मटेरियल जो कि पहले स्टमक में एसिडिक फॉर्म में था, जब वो SMALL INTESTINE में आता है तो SMALL INTESTINE का नेचर अलग है। SMALL INTESTINE कहता है कि भाई हमको अल्कलाइन मीडियम चाहिए, हमको एसिडिक मीडियम नहीं चाहिए। तो जैसे ही food material small, SMALL INTESTINE के डिओडिनम में आता है तो SMALL INTESTINE में जैसा मैंने बताया सेक्रेटिन क्या होता है, वो पैनक्रियाटिक जो सेक्रीशन होता है या जो एंजाइम्स होते हैं उनको सेक्रीट करता है। ये पैनक्रियाटिक सेक्रीशन जो होता है डिओडिनम में जैसे ही आता है तो ये जो पीएच है उसको इंक्रीज करके कितना पहुंचा देता है, सेवन टू एट के बीच में। ओके, ताकि मीडियम एल्कलाइन हो जाए और DIGESTION SMALL INTESTINE में हो जाए। तो ये चीज़ याद रखिएगा, स्टमक में जो डाइजेस्टिव मीडियम होता है वो एसिडिक होता है, पीएच जो है 1.5 और 2 के बीच में होता है, जबकि SMALL INTESTINE में जो डाइजेशन होता है वो अल्कलाइन होता है और उसका पीएच अराउंड 7 टू 8 होता है। सो जैसे ही आपका ऑर्गन चेंज हुआ, स्टमक से SMALL INTESTINE में फूड आया, तुरंत आपका मीडियम चेंज हो गया, एसिडिक से अल्कलाइन हो गया, पीएच 1.5 से 7 टू 8 के बीच में हो गया। और ये करता कौन है? यही पैनक्रियाटिक जूस, जो PANCREAS से निकलने वाला जो जूस है उसी से ये मीडियम चेंज होता है। तो यहाँ पर आपको अब कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि जैसे ही फूड स्टमक से SMALL INTESTINE में आता है तो दो प्रोसेस होती हैं। पहले तो हार्मोन का सेक्रीशन होता है, कोलेसिस्टोकाइनिन और सेक्रेटिन, जो कि इनिशिएट करता है बाइल जूस और पैनक्रियाटिक सेक्रीशन के लिए। और जब ये सेक्रीशन होता है तो तुरंत जो है वो पीएच में चेंज हो जाता है, जो कि पहले 1.5 था, अब जो है वो 7 टू 8 हो गया। मतलब कि आपका जो मीडियम है वो एसिडिक मीडियम से क्या हो जाएगा, अल्कलाइन हो जाएगा। ये कन्वर्ट होता है। पहले HCl था तो पीएच हमारा 1.5 था, और जैसे ही ये पैनक्रियाटिक जो PANCREAS है ये प्रोवाइड करता है पीएच कितना, 7 टू 8। ओके, तो ये तो कॉन्सेप्ट हो गया। अब जैसे ही, इससे पहले हमने बताया कि जैसे ही ये सेक्रीशन हो जाता है यहाँ पर बाइल जूस और पैनक्रियाटिक सेक्रीशन का, तो वो जो है फर्दर हमारे जो फूड मटेरियल होता है, फूड कंपोनेंट जो होते हैं उनका डाइजेशन कर देता है। जैसे कि बाइल जूस मैंने अभी बताया आपको, वो किसके सेक्रीशन में हेल्प करता है, बाइल जूस जो है वो फैट का सेक्रीशन करता है, राइट। तो जैसे ही LIVER से या गॉल ब्लैडर से ये बाइल जूस जो है वो SMALL INTESTINE के डिओडिनम में आता है तो तुरंत फैट का डाइजेशन शुरू हो जाता है। इसको फैट का डाइजेशन किसमें होता है, फैटी एसिड में होता है, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इमल्सिफिकेशन। फैट से फैटी एसिड का कन्वर्जन जो होता है या डाइजेशन ऑफ फैट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, इमल्सिफिकेशन। जबकि जो PANCREAS से आने वाला लैट है, टोटल डाइजेस्टिव एंजाइम जिसको हमने बोला था अभी, total digestive enzyme TDE, total digestive enzyme भी बोलते हैं। किस फॉर्म में होता है, लैट के फॉर्म में होता है, लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन। तो लाइ ये जो एमाइलेज होता है वो कार्बोहाइड्रेट या स्टार्च को किस में कन्वर्ट करता है, ग्लूकोज में। जो पेप्टोन, अभी ये कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया आपको कि प्रोटीन जो है वो डायरेक्ट अमीनो एसिड में इस तरीके से चेंज नहीं होता है। स्टमक में जो प्रोटीन का डाइजेशन होता है वो किस में कन्वर्ट होता है, पेप्टोन में, और डिओडिनम में यही पेप्टोन किसमें कन्वर्ट होता है, पेप्टाइड में। ओके, सो इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ट्रिप्सिन। जबकि फैट जो है वो लाइपेज से फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। फैट आपको पता है, मैंने शुरुआत में इंट्रोडक्टरी पार्ट में बताया था आपको कि ये जो फैटी एसिड होता है ये जा करके डिफरेंट टिश्यूज़ में जो है वो as a reserve food material जो है वो स्टोर्ड हो जाता है, और इन्हीं टिश्यूज़ को हम बोलते हैं एडिपो, एडिपोज टिश्यू, जहाँ पर फैट का क्या होता है, एब्जॉर्प्शन होता है। इनको हम बोलते हैं एडिपोज टिश्यू।
जहाँ पर ये फैटी एसिड जा कर के एब्जॉर्ब हो जाता है as a reserve food material. और जब आप स्टारवेशन में होते हैं, डाइ-, डाइटिंग करते हैं, खाना नहीं खाते हैं या उस तरीके से आपको खाना मिल नहीं रहा है, तो यही जो स्टोर्ड फूड मटेरियल होता है फैटी एसिड एडिपोज टिश्यू के ऊपर, ये मेल्ट होता है और ये फर्दर जो है वो रिस्पिरेशन की प्रोसेस में आकर के आपको क्या करता है, एनर्जी देता है। ओके, ये तो कॉन्सेप्ट हो गया डिओडिनम के बारे में। यहाँ पर आपको पूरा कॉन्सेप्ट हो गया कि भाई LIVER से क्या हुआ, PANCREAS से क्या हुआ, कैसे कोलेसिस्टोकाइनिन सेक्रेटिन जो है वो इन्वॉल्व होते हैं, कैसे जो है वो मीडियम एसिडिक से अल्कलाइन होता है ये, और कैसे फिर उसके बाद फर्दर ये डाइजेशन कंप्लीट होता है। मैंने बताया था शुरुआत में ही कि पेन, जो हमारा SMALL INTESTINE होता है उसके तीन पार्ट होते हैं, डिओडिनम, जेजुनम और इलियम। अभी तक हमने जो पढ़ा है वो पूरा का पूरा जो है वो प्रोसेस डिओडिनम में हुआ। जब ये कंप्लीट हो जाता है तो यहीं से एब्जॉर्प्शन भी हो जाता है, क्योंकि SMALL INTESTINE में दोनों प्रोसेस होते हैं। मैंने आपको बताया यहाँ पर इसमें डाइजेशन भी होता है और एब्जॉर्प्शन भी होता है, राइट। सो ये जो डाइजेस्टिव प्रोडक्ट यहाँ पर बने हैं ये ब्लड के साथ, आपको पता है SMALL INTESTINE में जो है छोटे-छोटे जो है वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन पाए जाते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, विलाई बोलते हैं प्लूरल फॉर्म में। सो वो वहाँ से एब्जॉर्ब होते चले जाते हैं ब्लड में, और ब्लड से वो फर्दर जहाँ जहाँ जैसे प्रोटीन है तो वो बॉडी बिल्डिंग में हो जाता है, ग्लूकोज जो है तो वो रेस्पिरेशन में चला जाता है, फैटी एसिड जो है वो एडिपोज टिश्यू पे जा कर के एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आगे फिर फर्दर होने लगती हैं। अब यही फूड जब जो है वो डिओडिनम से निकल करके जेजुनम में आता है, लाइक SMALL INTESTINE के सेंटर पार्ट में, तो वो सिंपली ये, ये चीज़ मैं यहीं पे बताए दे रहा हूँ कि जेजुनम जो है वो एक्सपेंड फूड, मतलब थोड़ा सा जगह देता है फूड को, ताकि वो जो है वो आ, क्या बोलते हैं बिखर जाए, या बिखर जाए इन द सेंस कि थोड़ा सा ईजी हो जाए। ओके, जेजुनम में किसी भी तरीके का कोई भी डाइजेशन नहीं होता है, राइट। उसके बाद थर्ड आता है इलियम। इलियम जो है वो SMALL INTESTINE का लास्ट पार्ट होता है और यहीं पर जो है वो हमारा ये डाइजेशन जो है वो कंप्लीट हो जाता है। इसीलिए कहा भी जाता है कि जो डाइजेशन का लास्ट स्टेप होता है वो बेसिकली इलियम में आकर के ख़त्म हो जाता है, क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन में एज सच कोई क्या कहते हैं डाइजेशन होता नहीं है। ओके, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है वो होता है, और फर्दर वही आगे जा कर के रेक्टम और एनस के थ्रू जो है वो बॉडी, बॉडी से बाहर हो जाता है। तो जेजुनम में किसी तरीके का कोई एक्टिविटी उस तरीके की होती नहीं, सिंपली एक्सपेंड द फूड। और इलियम में जैसे आता है तो इलियम में ही प्रोटीन की लास्ट स्टेप का डाइजेशन होता है। मैंने आपको बताया जैसे ही फूड इलियम में आएगा तो यहाँ पर एक एंजाइम होता है जिसका नाम है क्या, इरेप्सिन। क्या नाम है इसका, इरेप्सिन। और इरेप्सिन जो होता है ये पेप्टाइड जो कि अभी तक आपको मिला है, आप देखें पेप्टोन किस फॉर्म में कन्वर्ट हुआ, पेप्टाइड में। ये पेप्टाइड जो है वो इरेप्सिन की प्रेजेंट में, प्रेजेंस में किस में कन्वर्ट हो जाता है, अमीनो एसिड में, और अमीनो एसिड बाद में ब्लड के थ्रू जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ये लास्ट प्रोसेस होती है SMALL INTESTINE के अंदर। एलियम में, इलियम में जैसे ही फूड आता है तो यहाँ पर एक एंजाइम, अ, सेक्रीट होता है जिसका नाम है क्या, इरेप्सिन। और इरेप्सिन जो है अब तक की प्रोटीन के डाइजेशन में जो लास्ट हमें मिला था पेप्टाइड, इस पेप्टाइड को इरेप्सिन जो है वो किस में कन्वर्ट कर देता है, अमीनो एसिड में। और अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाने के बाद ये जो है फर्दर ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा DIGESTIVE SYSTEM IN SMALL INTESTINE हमने पढ़ा तो ये कंप्लीट हो जाता है। ओके, अब इसके बाद जो है वो लास्ट आता है, अ, जो भी, अ, DIGESTIVE PROCESS IN LARGE INTESTINE, उसको जो है वो नेक्स्ट वीडियो में चेक करेंगे ताकि बहुत ज़्यादा जो है वो मिक्सअप ना हो जाए। होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अम, स्टेप वाइज स्टेप मैंने बताया है ताकि किसी भी तरीके का कोई कन्फ्यूज़न ना हो। इसके बाद का जो वीडियो होगा DIGESTIVE SYSTEM में वो होपफुली लास्ट वीडियो होगा और वहाँ से जो है हम इस चीज़ को ख़त्म करेंगे। ओके, सो, अ, अगर कोई कंफ्यूजन है, किसी भी तरीके का कोई, अ, क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में, अ, चेक कर सकते हैं और आई होप कि मैं प्रॉपरली उसको जो है मॉनिटर करूँगा। Okay, till then take care.